अभी अभी मैंने Emergency का ट्रेलर देखा है जिसमें कंगना रनौत सोनिया गांधी का रोल करने वाली है। अब ये मूवी काफी दिनों से डिले हो रही थी, डिले हो रही थी, तो फाइनली इसका ट्रेलर को रिलीज कर दिया गया और इसका जो रिलीज डेट है ना वो ब्लॉक कर दिया गया भाई साहब 6 सितंबर को। अब देखो ट्रेलर का जो लेंथ है ना वो 2 मिनट मतलब 55 सेकंड के आसपास है। अब तुमको एकदम क्लियर रिव्यू देने वाला हूँ। I think so आपको बुरा लग सकता है अगर आप काफी ज्यादा बड़े फैन हो कंगना रनौत के। तो देखो सबसे पहले मैं बता दूं, आपको पता है सभी को कि ये जो मूवी होने वाली है पूरी की पूरी Emergency होने वाली है, जो कि मतलब इंदिरा गांधी ने Emergency लागू किया था अपने टाइम में, वो एक अलग ही टाइप का मतलब एक चीज था जिसको भाई दुनिया कभी नहीं, मतलब इंडिया तो कभी नहीं भूल सकती। उसी के बारे में पूरा का पूरा इस मूवी के अंदर दिखाया जाएगा, एक्सप्लेन से दिखाया जाएगा। एक्सप्लेन क्या दिखाया जाएगा कि उसके पीछे किन किन का सपोर्ट था, कौन कौन से मतलब सपोर्ट नहीं दिए थे, कौन मंत्री क्या चाहते थे उस टाइम, कौन सा कैबिनेट मिनिस्टर क्या चाहता था, तो सारे कुछ के बारे में इस मूवी के अंदर दिखाया जाएगा। ये इसका पॉजिटिव पॉइंट है, जैसे कि स्टोरी भी हम लोग जानते हैं। लेकिन इस ट्रेलर को देखने के बाद से बहुत सारा मेरे को नेगेटिव पॉइंट ये लगा। सबसे पहला मेरे को ये लगा कि भाई जो इंदिरा गांधी का जो फेस बनाया गया ना, मतलब कंगना रनौत का, वो देखने में बहुत ज्यादा आर्टिफिशियल लग रहा है, मतलब मेकअप दिख रहा है, वो जैसा बात कर रही है कि लग रहा है कि भाई वो एक्टिंग कर रही है, ठीक है। उसके वजह से और भी जितने इसमें कैरेक्टर को और कास्ट को इसमें डाला गया है ना भाई, नो डाउट कि कास्ट जो कैरेक्टर है, जो एक्टर, वो काफी अच्छी एक्टिंग करते हैं भाई, लेकिन उनका जो मेकअप किया गया ना भाई वो परफेक्ट मतलब सूट नहीं होता। और 3 मिनट के आसपास की ट्रेलर और कहीं पर भी कुछ ऐसा सीन नहीं दिखा जिसके वजह से आप बोलोगे कि भाई वाह मूवी तो देखने जाना है इसके वजह से। सच बता रहा हूँ, मतलब मेरे को तो अभी तक इस ट्रेलर के अंदर नहीं दिखा था। इस मूवी के लिए मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड था। जब इसका छोटा सा टीजर आया था तो उसमें मैंने देखा था भाई यहाँ कंगना रनौत को फर्स्ट लुक पे, तो वहां काफी ज्यादा मेरे को अच्छा लगा था कि भाई ये इंदिरा गांधी का रोल करे, काफी ज्यादा शूट हो रही है। लेकिन ट्रेलर के अंदर बहुत सारा चेंजेस है भाई, मतलब इस तरीके का वीएफएक्स यूज किया गया, मेकअप इस तरीके का यूज किया गया, कॉस्ट्यूम इस तरीके का यूज किया गया कि आपको लगेगा कि भाई ये फेक है, आर्टिफिशियल है, ठीक है। इसमें अनुपम खेर भी आपको देखने को मिलेंगे, उसके बाद से उस श्रेयस तलपड़े भी इसमें देखने को मिलेंगे जिन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी का रोल किया है। मतलब कुछ कुछ ऐसे कैरेक्टर को इन्होंने डाला है ना, लगता है कि जबरदस्ती डाल दिया, मैच नहीं करते उनसे। भाई आप जिस चीज को बना के दिखाना चाह रहे हैं वो कोई छोटी मोटी चीज नहीं है, वो हमारी एक हिस्ट्री है, एक इतिहास है। तो अगर आपको बनाना है तो अच्छे से बनाओ, हर कैरेक्टर को मतलब ठीक से मैच करो, उसके अंदर एकदम फिट होना चाहिए, ताकि जब ऑडियंस इस मूवी को देखने के लिए जाए तो वो स्टोरी कनेक्ट होनी चाहिए अपने से भाई। मतलब ट्रेलर को देखकर सच बताऊं मेरे को कोई ऐसा सीन नहीं लगा कि मैं वाह बोलूं या अच्छा बोलूं या वाह ताली बजाऊं, ऐसा कोई मेरे को लगा। जस्ट डिसेंट सा नॉर्मल सा ट्रेलर लगा, हाँ ओके ओके ट्रेलर लगा, और मतलब उतना खास मेरे को उम्मीद भी नहीं है अब इस मूवी से ट्रेलर देखने के बाद से। अब आपका क्या राय है भाई कमेंट में जरूर बताओ। सच बता रहा हूँ मेरे को तो एकदम अच्छा नहीं लगा। चलो आज के वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक।